Welcome to Ahsan Public School और आज हम एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहे हैं 20.3, ठीक है जी। हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, without solving find the sum and product of the roots in each of the following quadratic equations. कह रहे हैं बिना सॉल्व किए हमें सम और प्रोडक्ट फाइंड करना है किसका, रूट्स का, in each of the following quadratic equation. हर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको दी हुई और इन सब में से हर एक का आपने सब, अ, sum and product of root find करना है, सम ऑफ द रूट भी फाइंड करना है and product of the root भी फाइंड करना है, ठीक है जी। इसके बारे में मैं आप लोगों को थोड़ा क्लास में बता चुका हूँ और आपको अगर कोई डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहिए हो तो आप पेज नंबर 93 इसका चेक कर सकते हैं। वहाँ पे सम ऑफ रूट्स क्या होता है एंड प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होता है, वहाँ पे थोड़ा उसके बारे में एग्जाम्पल्स दी हुई हैं, ठीक है जी। मैं आपको बहुत ईजी तरीके से समझा देता हूँ, बहुत ज़्यादा सिंपल है। हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैं, हम इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपना A B C find out करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पर हमारा जो ए है वो 1 है और जो हमारा बी है वो माइनस वन है और जो हमारा सी है वो हमारा माइनस वन है, ठीक है जी। जो ए होता है वो एक्स स्क्वायर के साथ जो होता है वो हमारा ए होता है, जो एक्स के साथ होता है वो हमारा बी होता है, एंड देन जो कांस्टेंट होता है वो हमारा सी कंसीडर किया जाता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर। अब हमने फाइंड करना है क्या चीज़, sum of the roots and product of the roots. इसके दो फार्मूलाज हैं, तो हम पहले निकालेंगे सम ऑफ रूट्स और उसके बाद निकालेंगे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। तो इसका एक फॉर्मूला है बहुत ही सिंपल सा, ठीक है जी, जो 93 के ऊपर इसकी एक्सप्लेनेशन भी है कि फार्मूला कैसे ड्राइव हुआ है, तो आप वो भी देख सकते हैं और क्लासेस में भी मैं आपको गाइड कर चुका हूँ। उसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। लिख सकते हैं यहाँ पे let alpha and beta, let alpha and beta are the roots, are the roots of given equation, ठीक है। तो हम पहले सम ऑफ रूट्स निकालेंगे तो हम उसका फॉर्मूला लिखेंगे और उसके बाद फिर प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकालेंगे तो उसका फॉर्मूला लिखेंगे। तो अभी निकालने लगे हैं sum of roots. Sum of roots का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, अल्फ़ा प्लस बीटा। जब सम बोलेगा तो हमने ये है कि सम करना है इसलिए यहाँ पे प्लस आ रहा है, ठीक है जी। उसका फॉर्मूला है आपके पास माइनस बी अपॉन ए, ठीक है जी, बहुत ही सिंपल है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि माइनस बी अपॉन ए और माइनस बी को आप रिप्लेस करेंगे किससे, बी की वैल्यू क्या हमने निकाली है क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, माइनस वन, लेकिन एक फॉर्मूले का माइनस और एक सवाल में माइनस जो इक्वेशन का माइनस है तो हम लिखेंगे माइनस वन हमारे पास ये फॉर्मूले में था और हमने यहाँ पर ये जो माइनस वन था इसको अंदर रख दिया। साइन के बराबर में साइन नहीं आती, मैथ्स का रूल है, इसलिए मैंने क्या लगा दिया ब्रैकेट। और ए क्या है, ए भी मेरा 1 है, लेकिन डिनोमिनेटर में अगर पॉजिटिव 1 आए तो हम उसे शो नहीं करते, साइन से साइन मल्टीप्लाई हो जाएगी, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। तो हमारे पास जो सम ऑफ रूट आएगा अल्फा प्लस बीटा का वो क्या कहलाएगा, वो आएगा पॉजिटिव 1।
तो आप यहाँ पे लिख सकते हो इजीली कि अल्फ़ा प्लस अल्फ़ा जो है ना थोड़ा सा अजीब सा बन रहा है, ठीक है। अल्फ़ा प्लस बीटा हमारे पास क्या आया, वन आया, ठीक है। अब हम निकालेंगे प्रोडक्ट ऑफ रूट। चलिए जब हम प्रोडक्ट ऑफ रूट निकालेंगे और प्रोडक्ट ऑफ रूट का फॉर्मूला जो है वो हम स्टडी कर चुके हैं, वो हमारे पास जो है वो फॉर्मूला क्या है, सी अपॉन ए जो है वो हमारे प्रोडक्ट ऑफ रूट का फॉर्मूला है। तो हम यहाँ पर अब वैल्यू को प्लेस करेंगे। हमने इससे पहले सम ऑफ रूट्स निकाला था तो हमने क्या कहा था, अल्फ़ा प्लस बीटा। यहाँ पर हम प्रोडक्ट ऑफ रूट निकालें तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, आप लोग ऐसे लिख लीजिएगा कि अल्फ़ा बीटा बराबर है किसके, सी अपॉन ए के, मतलब सम ऑफ रूट बराबर है किसके, अल्फ़ा प्लस बीटा के। और यहाँ पर जो प्रोडक्ट ऑफ रूट है वो बराबर है अल्फ़ा बीटा के, मतलब अल्फ़ा और बीटा आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं और इसका एक फॉर्मूला है सी अपॉन ए। तो सी की जो वैल्यू है वो हमारे पास है माइनस का वन, किसका वन है भाई, माइनस का, और ए की वैल्यू क्या है हमारे पास वन, ठीक है। अब यहाँ पे फॉर्मूले में माइनस नहीं है तो माइनस का वन एज इट इज़ हमने लिख दिया। हमारे पास डिनोमिनेटर में पॉजिटिव वन को शो नहीं करते, हमारे पास माइनस का वन ही आंसर हो जाएगा। ये हमारा प्रोडक्ट ऑफ रूट आ गया। क्या आ गया भाई, प्रोडक्ट ऑफ रूट अल्फ़ा और बीटा। उसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, two x square minus three x minus का फोर इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है जी। अब हम सम ऑफ रूट्स निकालेंगे। हमारे पास जो हमारा ए है वो हमारा टू है, बी जो है वो हमारा थ्री है, और जो हमारा कांस्टेंट है वो हमारा क्या है, माइनस फोर। तो मैंने आपको ये क्योंकि इजी सवाल आते हैं इसलिए सॉल्व पहले से कर लिए हैं, तो मैंने आपको दिखा देता हूँ। तो ये क्योंकि इजी सवाल आते हैं इसलिए पहले से सॉल्व हुए हैं, इसलिए मैंने कहा मैं आपको डायरेक्टली इसी के ऊपर समझा दूंगा, ठीक है जी। Sum of roots alpha plus beta किसके बराबर है, minus minus three upon two, क्योंकि फॉर्मूला क्या था हमारा minus b upon a, b क्या था हमारा माइनस थ्री, हमने प्लेस कर दिया, साइन के बराबर में साइन नहीं आती, ब्रैकेट लगा दिया। ए क्या था हमारा टू, हमने टू लिख दिया, माइनस माइनस क्या होता है प्लस, ये आ गया थ्री, और डिनोमिनेटर में टू है तो हम इसको लिखेंगे। हमारे पास जो है वो सम ऑफ रूट्स हमारे पास क्या आया थ्री अपॉन टू। अब हमारे पास है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, देखिएगा प्रोडक्ट ऑफ रूट अल्फ़ा और बीटा, ठीक है जी। अब फॉर्मूला क्या था हमारे पास सी अपॉन ए, सी जो था हमारे पास वो क्या था फोर था, तो हमने लिख दिया यहाँ पर फोर, हमारे पास माइनस फोर था सी, ठीक है, और ए जो था वो हमारे पास क्या था टू था, तो हमने यहाँ पे रिप्लेस करा हुआ है टू से, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कैंसिलेशन हो रही है, टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, तो हमारे पास जो आंसर आया है सम प्रोडक्ट ऑफ रूट का वो आया है माइनस टू। हमारे पास सम ऑफ रूट जो है वो थ्री अपॉन टू है, प्रोडक्ट ऑफ रूट है वो हमारे पास माइनस टू है। ये ईजी क्वेश्चंस हैं, ठीक है जी, थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी आपने तो इजीली आपके जहन में बैठ जाएंगे।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास x square minus three upon four a square is equal to a x. अब हम इसे अकॉर्डिंग टू क्वाड्रेटिक इक्वेशन मतलब क्वाड्रेटिक फॉर्म में सेट करेंगे, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर हमारे पास एक्स स्क्वायर आता है एंड then x की पावर वन आती है एंड then x की पावर फिर जीरो आ जाती है, मतलब पहले एक्स स्क्वायर फिर एक्स एंड then constant. तो हमने यहाँ पर इसे सेट किया, एक्स स्क्वायर हमने एज it is copy किया, ये प्लस का ए एक्स वहाँ जाके किसका हो गया माइनस का, ये माइनस का three upon four a square हमारे पास यहाँ पर आई है, इक्वल टू जीरो हम यहाँ लिख सकते हैं अगर चाहें तो। तो ए जो है वो हमारे पास वन है, बी हमारे पास माइनस ए है और सी हमारे पास minus three upon four a square है, ठीक है। अब हम निकालेंगे sum of roots, alpha plus beta is equal to minus b upon a, minus b upon a के बराबर है। माइनस बी की वैल्यू क्या है, एक्स के साथ जो होता है वो हमारा बी होता है, हमने रिप्लेस कर दिया माइनस बी को किससे, माइनस के ए से, ये फॉर्मूले का माइनस है, ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास जो एक्स स्क्वायर के साथ था, मतलब जो हमारा ए था वो क्या था, वन, यहाँ हमने लिख दिया वन, माइनस से माइनस मल्टीप्लाई हुआ तो it will become positive, positive बन जाता है, बन जाएगा वो, यहाँ ए आ गया, डिनोमिनेटर में वन को शो नहीं करते, तो हमारे पास जो सम ऑफ रूट्स आया वो हमारा ए आया। अब हम फाइंड करने आ रहे हैं प्रोडक्ट ऑफ रूट, लेकिन इसमें डबल डिवाइड आ रहा है। देखिए एक तो हमारे पास ऑलरेडी फ्रैक्शन है जो हमारा कांस्टेंट है, क्योंकि हमारे पास जो प्रोडक्ट ऑफ रूट है उसकी वैल्यू होती है सी अपॉन ए के बराबर, जो सी है हमारा ऑलरेडी वो उसमें डिवाइड मौजूद है, मतलब फ्रैक्शन आ रही है, तो हमने सी की जगह पर लिखा माइनस का थ्री अपॉन फोर, हम इसके नीचे लिख सकते थे लेकिन डबल डिवाइड आता, हमने इस तरह से लिखा दिया कि डिवाइडेड बाय वन, ठीक है। ये हमारी पूरी वैल्यू सी है, सी की वैल्यू जो डिवाइड हो रही है किसे, क्योंकि फॉर्मूला क्या था हमारे पास, हमारे पास फॉर्मूला था सी अपॉन ए, तो सी हमारा ये रहा पूरा, ये हमारा पूरा सी है और ये हमारा पूरा ए है, ठीक है जी। ये दोनों डिवाइड हो रहे हैं। अब आप इसे ऐसे दिखा सकते हैं डिवाइड को और इसके नीचे भी दिखा सकते हैं। अब क्योंकि हम इसे फ्रैक्शन है हमारे पास, फ्रैक्शन को सॉल्व करने के लिए हम डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो ये वैल्यू रिवर्स हो जाएगी, ठीक है जी। यहाँ पे वन आ जाएगा, ऊपर वन। अब किसी भी वैल्यू को अगर आप वन से मल्टीप्लाई करते हो तो आपके पास वापस वही वैल्यू आ जाती है। तो हमारे पास जो प्रोडक्ट ऑफ रूट आया है वो आया है माइनस का three upon four a square. तो जो सम ऑफ रूट था वो ए था और जो प्रोडक्ट ऑफ रूट था वो क्या आया, minus three upon four a square. उसके बाद है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है जी। ये हमारा सेवन है, बी हमारा माइनस फाइव के है, क्योंकि एक्स के साथ जो भी होती है वैल्यू क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर वो हमारा बी कंसीडर की जाती है, और जो सी है वो हमारा सेवन के है। बहुत ही सिंपल है। सम ऑफ रूट्स जो है वो हम उसका फॉर्मूला हम निकालेंगे, माइनस का बी अपॉन ए, बी हमारा माइनस फाइव के था, हमने यहाँ माइनस के फाइव के को लिख दिया और ये फॉर्मूले का माइनस है। ए क्या था सेवन, ए की जगह पे हमने सेवन को प्लेस कर दिया, माइनस माइनस क्या होता है प्लस, ये हो गया फाइव के अपॉन सेवन। उसके बाद हम निकालेंगे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, अल्फ़ा और बीटा। प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या था, उसका फॉर्मूला क्या था हमारे पास, उसका फॉर्मूला था सी अपॉन ए। सी ए हमारा सेवन के, यहाँ हमने सेवन के लिख दिया, और जो ए है हमारा वो क्या है सेवन, यहाँ पर हमने सेवन लिख दिया। सेवन को सेवन से कट कर दिया, हमारे पास क्या बचा के, के हमारे पास यहाँ पर आ गया, ये हमारा आंसर हो गया।